जिस चुनाव में ना धारा 370 है ना अलग जंडा है पहली बार एक देश में दो विदान दो निसान दो प्रदान नहीं चलेंगे अब मोदी जी ने 5 अगस्त 2019 को दो विदान दो प्रदान दो निसान समाप्त कर दिये हैं आजादी के बाद पहली बार जमु कस्मीर में एक ऐसा चुनाव होने जा रहा है जिस चुनाव में ना धारा 370 है ना अलग जंडा है पहली बार हमारे अध्यक्स सामाप्रसाजी ने कहा था कि एक देश में दो विदान दो निसान दो प्रदान नहीं चलेंगे और सामाप्रसाजी ने इसके लिए अपनी जान देदी थी और आज मैं क्या कर जाता हूं अब मोदी जी ने पाँच अगस्त दो जार उन्निस को दो विदान दो प्रदान दो को निसान समाप्त कर दिये है समाप्त और एंसी एंसी और राहूल बाबा जानते हो ना राहूल बाबा को फेंट एंसी और राहूल बाबा कहते हैं हम दारा 370 वापीस लाएंगे कस्मीर का जंडा वापीस लाएंगे मैं इस मंच पर से कह देता हूं चनेनी वालो मैं इस मंच से राहूल बाबा को कहना चाहता हूं राहूल बाबा आप क्या आपकी तीन पिड़ी की ताकत नहीं है 370 को वापीस लापीस लाएंगे एक कॉंग्रेस एंसी पिड़ी पिने एक पूरे जम्मु कस्मीर को आतंक में जोकने का काम किया चालीस चालीस साल तक आतंकवाद चला चालीस अजार लोग मारे गए एक पैंतीस चालीस साल में तीन अजार दिन करफ्यू रहा हरोज इपाक प्रेरी टातंकवादी बम दमाका और गोलियां चलाते थे मोदी जी की सरकाराई धारा तिन सो सत्तर गई ना पत्थर बाजी हो रही है ना बम दमाके ना गोलिया चला अरे लोग एंसी पीडीपी कॉंग्रेस भीर से जम्मु कस्मीर में आतंकवाद लाना चाहते मैं बता कर जाता हूं उमर अब्दुला आपकी जो इच्छा हो आतंकवाद को हम पाताल तक गहरा दफन करकर ही दम लें किसी की तकत नहीं है जम्मु कस्मीर में अब आतंकवाद फिर से आए केंद्र में हमारे प्रियनेटा नरेंद्र मोधी की सरकार है नरेंद्र मोधी झाल